Hello friend, welcome to my channel. New pattern में neck design बनाने के लिए सूट के कपड़े में हमें 15 इंच की लंबाई नापकर ऊपर की साइड की कटिंग कर लेनी है। इसकी चौड़ाई एक साइड से हमने साढ़े नौ इंच ली है, लेकिन आप अपने हिसाब से लीजिएगा, जितना आपका फिटिंग साइज़ है उतना ही चौड़ाई लीजिएगा। अब हम बकरम को लेंगे, बीच में से बकरम को फोल्ड करके तीन इंच की चौड़ाई पे और सात इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हमें ऐसे लाइन अप करना है। अब ये देखिए, यहाँ पर हल्का सा गोल शेप में नोखीला पैटर्न लेना है। यहाँ पर हम एक एक इंच की चौड़ाई नापकर ऐसे टिक लगाएँगे। टिक लगाने के बाद हम इस टिक को लाइन अप कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। एक बात और फ्रेंड, मुझे कई दिनों से एक कमेंट आ रहा है जिसमें ये लिखा रह रहा है कि मैं अफ़गानी सलवार की कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो अपलोड करूँ। तो फ्रेंड, मैंने इस टॉपिक पे वीडियो अपलोड किया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैंने इस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां से देख सकती हैं अफ़गानी सलवार की कटिंग और स्टिचिंग। तो ये देखिए, गले की ऐसे सिलाई करने के बाद अब जो हमारा पंद्रह इंच लंबा सूट का कपड़ा था उसमें हमें गले की डिज़ाइन को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से कट करना है। ध्यान रहे आपकी सिलाई कट नहीं होनी चाहिए। ये देखिए, यहाँ कोने की साइड में हम हल्का सा कपड़े को ऐसे कट करेंगे। फिर सूट के कपड़े को उल्टा करेंगे और बकरम को फोल्ड करके सीधा करेंगे। इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें डिज़ाइन को अच्छे से इस्त्री कर लेना है। इस्त्री करने पे हमारे डिज़ाइन में आगे की साइड से ये देखिए परफेक्ट फिनिशिंग आई है। अब हम यहाँ शोल्डर की साइड में डेढ़ इंच की चौड़ाई पर ऐसे टिक लगाएंगे और एक बराबर में स्केल की सहायता से लाइन अप कर लेंगे। लाइन अप करने के बाद हम इस लाइन को कट कर लेंगे। ये देखिए, हमने कपड़े को दो भागों में ऐसे कट कर लिया है। ये वाले कपड़े को हम साइड में रखेंगे और ये वाले कपड़े पे हमें यहाँ पर लंबाई नाप कर टिक लगानी है। तो साढ़े नौ इंच की लंबाई पे और नीचे की साइड में हम साढ़े दस इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएंगे। फिर स्केल की सहायता से हम तिरछी में यहाँ पर लाइन अप करेंगे। ये देखिए, ऐसे लाइन अप करना है आपको।
अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है जिसकी चौड़ाई दो इंच है। बीच में से हमें कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर लगाना है। अब हम कपड़े के ऊपर सिलाई चला लेंगे। आप इस डिज़ाइन को सिंपल सूट में भी बना सकती हैं और अम्ब्रेला सूट में भी बना सकती हैं। दोनों में ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगा। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे और इस कपड़े के थोड़ी सी दूरी पे ये देखिए ऊपर नीचे करते हुए ऐसे हमें एक के बाद एक कपड़े को लगाकर सिलाई कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, एक के बाद एक हमने कपड़े को ऐसे लगाते हुए कपड़े की ढेर सारी लेयर तैयार कर ली है। अब हम इस कपड़े को उल्टा करेंगे और यहाँ किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। कपड़े को सीधा करने के बाद अब हमें ढेर सारी डोरी की ऐसे कटिंग कर लेनी है। डोरी की लंबाई हमने दो इंच आठ पॉइंट ली है। ये देखिए, यहाँ पर हमें डोरी को ऐसे लगाना है। थोड़ी थोड़ी दूरी पे डोरी को फोल्ड करके यहाँ पर लगाएँगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, जहाँ तक हमारा डिज़ाइन है, वहाँ तक हमने डोरी को ऐसे फोल्ड करके लगाकर सिलाई कर ली है। अब हम यहाँ पर धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब जो हमारा सूट का कटा हुआ कपड़ा ये वाला है, इसे हमें फिर से ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, दोनों कपड़े को ऐसे लगाकर हमें यहाँ किनारे की साइड में सीधी सिलाई चलानी है। सिलाई चलाते समय कपड़े को ज़्यादा टाइटली मत खींचिएगा, नहीं तो आपका कपड़ा छोटा बड़ा हो जाएगा। अब हम इस कपड़े को सीधा करेंगे। तो ये देखिए, हमने दोनों कपड़े को ज्वाइंट कर लिया है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें सूट के नीचे की साइड का घेरा बनाना है। तो घेरा बनाने के लिए हमने ये कपड़ा लिया है। इसकी चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन मैंने कपड़े की चौड़ाई एक साइड से सत्रह इंच ली है। कपड़े को ओपन करके यहाँ पर लगाएँगे और ये देखिए, मीडियम साइज़ में हम चूनट को ऐसे बनाएँगे और सिलाई चला लेंगे। वैसे आप एकदम छोटे-छोटे पैटर्न में भी चूनट बना सकती हैं। मैंने मीडियम पैटर्न में ऐसे चूनट बनाई है। अब हम धागे को यहाँ से कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने नीचे की साइड का घाघरा में ऐसे चूनट बना लिया है। अब जो हमारा ऊपर की साइड का कपड़ा है वो हम इसमें ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, दोनों कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करना है।
यहाँ एक बराबर में ऐसे लेकर किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। अगर आप इस डिज़ाइन से रिलेटेड ट्राउज़र डिज़ाइन या स्लीव्स डिज़ाइन देखना चाहती हैं तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो ये देखिए, दोनों कपड़े को ज्वाइंट करते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद हम कपड़े को सीधा करेंगे। चुनट को अच्छे से हम बैठा लेते हैं। आप चाहे तो इसे अच्छे से इस्त्री भी अभी कर सकते हैं। अभी मैंने एक चुनट को इस्त्री नहीं किया है। अब हम शर्ट का बटन लेंगे। शर्ट के बटन को कपड़े में फोल्ड करके धागे की मदद से कपड़े को लॉक करेंगे। फिर एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके सारे डोरी की डिज़ाइन में ऐसे बटन लगा देंगे। बटन लगाने के बाद हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। तो फ्रेंड, डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम आपके कमेंट का वेट करते हैं। इसी के साथ हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.